स्वागत है आपका हमारे ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म पे, जहाँ पे हम आपको दे रहे हैं फ्री वर्चुअल कोचिंग क्लासेस। और यहाँ पे आप लोगों का स्वागत है। ओके, तो आ, जैसा कि मैंने आप लोगों को पहले भी बता चुकी हूँ कि सारथी बैच हमारा चल रहा था, ठीक है, BCom third semester and BCom first semester के लिए। यहाँ पे आ, बहुत सारे स्टूडेंट्स ने जो है एनरोल भी किया था, तो उन लोगों ने उन लोगों की डिमांड पे जितने भी स्टूडेंट्स नेशनल पीजी के थे तो उन्होंने कहा कि मैम बिजनेस कम्युनिकेशन का भी लेक्चर सीरीज होना चाहिए, तो उसका भी रिवीजन मैं कराने वाली हूँ। तो जैसे कि आप लोग जानते हो, मेरा नाम मुस्कान है और मेरे साथ में को एजुकेटर के तौर पे पढ़ा रही थी मानसी, ठीक है। तो मानसी और मैंने हमारे कॉम्बिनेशन क्लासेस डाले थे, लेक्चर्स डिलीवर करे थे। तो सारथी बैच आप ज्वाइन कर सकते हो from the application, application download करो, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको उसका लिंक मिल जाएगा, वहां से जाओ और जो ये नोट्स है मैं वहीं पे डिलीवर कर दूंगी, ठीक है, तो वो भी आपको वहीं पे मिल जाएगा। बाकी आ, ये जो मेरी वीडियो है, जब आपका ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ दिसंबर को नेशनल पीजी वाले सभी स्टूडेंट्स का जब एग्जाम हो रहा होगा बिजनेस कम्युनिकेशन का, तो आप लोगों को किस तरीके से अप्रोच करना है उस तरीके से मैं एग्जाम ओरिएंटेड एक फास्ट ट्रैक रिवीजन आप लोगों के सामने लेकर के आई हूँ। तो इस वीडियो में पूरा ट्राई करूंगी कि आप लोगों का रिवीजन कंप्लीट हो जाए, जो कि बिजनेस कम्युनिकेशन में आपको सबसे ज्यादा डर लगता है, I know that. तो वो एक नॉर्मलाइज करने की ट्राई करूंगी मैं कि वो सारी चीजें आपकी नॉर्मलाइज हो जाए, ठीक है। तो जैसे कि मैंने बिजनेस कम्युनिकेशन के बारे में मैं पहले भी बता चुकी हूँ, किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में बिजनेस कम्युनिकेशन सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण विषय रहा है, ठीक है। क्यों रहा है? क्योंकि अगर आपके पास में एक इफेक्टिव कम्युनिकेशन स्किल नहीं होगी तो आप ठीक तरीके से सरवाइव नहीं कर पाओगे, ठीक है। मोस्ट प्रोबेबल आपको ये सारी चीजें समझनी पड़ेंगी। लोग बहुत महंगे महंगे कोर्स करते हैं बिजनेस कम्युनिकेशन के बारे में, तो आज हम ट्राई करेंगे बेसिक लेवल से समझना स्टार्ट करेंगे। हाँ, हालांकि ये हमारा रिवीजन सेशन है, बट फिर भी हम बेसिक से स्टार्ट करेंगे, ठीक है। Let's begin business communication and introduction part आज हम स्टार्ट करेंगे। क्या पढ़ने वाले हैं हम यहाँ पे? हम पढ़ेंगे introduction and role of business communication, definition. क्यों पढ़ना है ये वाले क्वेश्चन ना आपको एग्जाम में देखने को मिल सकते हैं। तो सिंपली कम्युनिकेशन डिराइव्ड कहाँ से हुआ है? कम्युनिकेशन डिराइव्ड हुआ है जो आपका लैटिन वर्ड कम्युनिकेयर। कम्युनिकेयर मतलब क्या होता है? इम्पार्ट और participate, which mean to share anything.
Feeling, emotion, your talking, ठीक है, क्या चीज, ये एक डेफिनेशन है जिसको हमेशा आपको याद रखना चाहिए। It is a process of exchange idea, opinion as mean that individual or organization share meaning and understanding with a one to another, ठीक है। ये चीज बता क्या रही है, एक पर्सन है दूसरे पर्सन को कैसे ट्रांसमिट करना है, तो वो क्या करे, कम्युनिकेशन करेगा। वो by the way of verbal, non verbal हो सकता है, और इसी के साथ साथ में भी हो सकता है रिटर्न या ओरल भी हो सकता है। तो हमें क्या करना है, कम्युनिकेशन को इफेक्टिव कैसे बनाना है। सबसे पहली चीज है नॉइस क्रिएट नहीं होना चाहिए। अब मान लो मैं आपको यहाँ पढ़ा रही हूँ, पीछे से एक्सटर्नल नॉइस होने लगे तो आप क्या कुछ सुन पाओगे मेरी बात? नहीं ना। वही चीज मैं बताना चाह रही हूँ आप लोगों को। तो क्या है, आपके अंदर एक रोल होना चाहिए एक अच्छा, बैरियर्स अक्रॉस जो भी बाउंड्रीज हैं उनको खत्म करके आपको आगे बढ़ना है, ठीक है, कम्युनिकेशन पैटर्न में आगे बढ़ना है। कैसे ऑर्गेनाइजेशन में जो कम्युनिकेशन होता है वो बहुत अच्छा रोल प्लेइंग करता है। अगर आप कम्युनिकेट कर रहे हो तो वो आपके बैकग्राउंड को बताता है, ठीक है, आपके बैकग्राउंड को बताता है। रोल क्या है कम्युनिकेशन का? कम्युनिकेशन का जो रोल है वो ऑफिशियल लाइफ में as well as your personal life में, दोनों ही चीजों में कैसे मैनेज करना होता है ना, सारी चीजों को मीटिंग शेड्यूल करनी होती है, पता नहीं क्या क्या काम करना होता है, सेल एंड परचेज, मार्केटिंग में, रिसर्च में, ईच एंड एवरी टाइम आपका अगर प्रेजेंटेशन स्किल और अगर आपका कम्युनिकेशन स्किल नहीं है तो आप कहीं ना कहीं लैक करोगे, ठीक है। तो वो चीजें नहीं हो, इसकी वजह से आपका क्या, आपके सब्जेक्ट में एज अ ये एक्टिविटी जो भी सब्जेक्ट में है वो सारी चीजें आपको यहीं से बेस तैयार करा जाता है आपका, ओके। तो किन किन लोगों को कम्युनिकेशन बेटर करने की जरूरत है ऑर्गेनाइजेशन में? आप सभी को कम्युनिकेशन बेटर करने की जरूरत है। Employee, owner, employee, buyer, seller, service provider, customer, sales sales person या फिर कोई भी अदर पर्सन है जो कि रिलेट कर रहा है, जिसकी यूजर है, ठीक है, फाइनेंशियल स्टेटमेंट का यूजर, उसको भी, स्टेक होल्डर है, उसको भी जरूरत पड़ती है कम्युनिकेशन, उसका एक रोल अदा करता है ऑर्गेनाइजेशन में, ठीक है। कम्युनिकेशन इम्पैक्ट करता है बिजनेस को। आपका कम्युनिकेशन पैटर्न ही अच्छा नहीं है तो आपके पास में कोई नहीं आएगा। मान लो जैसे सेल पर्सन है, सेल पर्सन पर्सनल सेलिंग कर रहा है, बट वो अगर आपसे अच्छे तरीके से बात नहीं करे तो क्या आप उससे सामान खरीदोगे? नहीं ना, आप उससे सामान भी नहीं खरीदोगे और आप उससे यही कहोगे जाओ मार्केट में इतने सारे लोग हैं, हम किसी से भी सामान खरीद लेंगे। तो आपका अगर कम्युनिकेशन पैटर्न अच्छा नहीं है तो वो लोग वहां से चले जाएंगे। और दूसरी चीज ये होती है कि like जैसे कम्युनिकेशन में जब भी आप आते हो तो एक आपका एक हम्बल नेचर होना जरूरी है और आपका बिजनेस इंटरेस्ट होना सबसे ज्यादा जरूरी है। अगर आपका बिजनेस इंटरेस्ट नहीं तो मार्केटिंग में आप कोप अप ही नहीं कर पाओगे, ठीक है। आप एक सर्वाइविंग स्टेज में आ जाओगे, सर्वाइविंग स्टेज के बाद में इंसान कब आता है, डिक्लाइन स्टेज में आ जाता है, ठीक है। तो एक ये चीजें देखी गई हैं कि अगर आप अपने पैशन को लेकर के और ये सारी चीजों को लेकर के अगर आप अवेयर नहीं हो या फिर अगर आप इंटरेस्ट के साथ में चीजें चीजें नहीं कर रहे हो तो ये क्या एडवर्सली इफेक्ट करेगा आपके बिजनेस में, ठीक है, आपके बिजनेस में। और ये किसको बेनिफिट पहुंचाने वाला है, आपके कॉम्पिटिटर को बेनिफिट पहुंचाने वाला है, ठीक है। अगर आज की डेट में आ, मान लो जैसे जियो स्टोर्स है, ठीक है, तो जियो स्टोर पे अगर जो एम्प्लॉयज हैं, जो वहां पे को वर्कर्स हैं, जो काम कर रहे हैं, वो अगर आपसे ढंग से बात नहीं करें तो आप क्या करोगे, आप चले जाओगे हाइपर मार्केट, ठीक है, हाइपर मार्केट से सामान खरीद लोगे। जो सामान आप जियो स्टोर से खरीद रहे हो वही सामान आप हाइपर स्टोर से खरीद रहे हो। क्यों? क्योंकि हाइपर स्टोर वालों का हम्बल नेचर है, जियो स्टोर वालों को नहीं। वहीं वेयर एज वही चीज सिचुएशन अगर मैं एडवर्स ले लूँ, हाइपर मार्केट में जो आपका स्टोर था वहां पे जो है आपसे बात ढंग से उन्होंने नहीं करी, तो आप कहाँ चले जाओगे, जियो स्टोर चले जाओगे। हम अपने कम्युनिकेशन पैटर्न से अपने कॉम्पिटिटर को कभी ना कभी प्रॉफिट पहुंचा ही देते, तो इस वजह से हमें अपना कम्युनिकेशन पैटर्न हमेशा अच्छा रखना चाहिए, ठीक है। और Communication is a livelihood of the organization. It means a purpose is to effect uh, changes to influence action. क्या लिखा है मैडम, सब कुछ भी नहीं समझ में आ रहा है। सिंपली ये सारी चीजें ये लिखी है कि किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में अगर आप देखो तो एक रक्त शिरा होती है, रक्त शिरा जैसे कि हमारी बॉडी में होती नहीं, वेन्स होती हैं, तो वही चीजें हैं कि ऑर्गेनाइजेशन में जो कम्युनिकेशन है वो किस तरीके से काम कर रहा है, वेन्स का। अगर वेन्स वेन्स धमनी धमनी काम करना बंद कर दें तो आपको क्या लगता है कि ऑर्गेनाइजेशन में किसी तरीके से कम्युनिकेशन नहीं हो रहा है तो क्या आप चीजें रन कर पाओगे? नहीं कर पाओगे ना। आपको अपने बॉस के पास में फाइल लेकर के जानी है, आपने उनसे बताया, अब वो आपसे डिमांड कर रहे हैं, इंटरप्रिटेशनल स्किल होनी चाहिए, लेकिन आप कम्युनिकेशन नहीं करो, आप चुपचाप हो, तो क्या आपको लगता है कि लोग समझ पाएंगे आपकी चीजों को? नहीं समझ पाएंगे। क्यों नहीं समझ पाएंगे? वो इसीलिए नहीं समझ पाएंगे क्योंकि आपका कम्युनिकेशन पैटर्न अच्छा नहीं है। यही सारी चीजें हैं जो कि मैनेजमेंट को बिल्डअप करता है। एक बेटर कम्युनिकेशन मैनेजमेंट को बिल्डअप करता है। अच्छा मुझे बताओ, मैनेजमेंट की कौन सी स्टेज में कम्युनिकेशन आना चाहिए? मैनेजमेंट की कौन सी स्टेज में? पहली चीज है प्लानिंग, ऑर्गेनाइजिंग। तो सब सारे ही फैक्टर्स में अगर आप देखो तो कम्युनिकेशन इंपॉर्टेंट है, चाहे वो स्टाफिंग हो, चाहे वो इंटरव्यू हो, चाहे वो ट्रेनिंग हो। आपका इफेक्टिव कम्युनिकेशन नहीं है ना तो आप एक ऑर्गेनाइजेशन में डिक्लाइन मोड में आ सकते हो, ठीक है।
ओके, कुछ कीवर्ड्स लिखे हैं जो कि आप एग्जाम में लिख के आएंगे। Communication is life blood of the business, communication is mortar that holds organisation together, whatever the business its size. ठीक है, साइज से कोई फर्क नहीं पड़ता, आपका छोटा बिजनेस है वहां पे कम्युनिकेशन अच्छी नहीं है तो भी डिक्लाइन कर जाएगा, आपका बड़ा बिजनेस है वहां पे कम्युनिकेशन अच्छी नहीं तो भी डिक्लाइन कर जाएगा। ये सारी चीजें हैं। When a people within a organization communicate within each other it is a internal communication, and when people in a organization communicate to anyone outside the organization it called external communication. क्या मतलब है, इतना कुछ मैडम आपने पढ़ लिया, हमें तो कुछ समझ में आया नहीं। सिंपली मेरे कहने का मतलब ये है कि जब आप अपने ऑर्गेनाइजेशन के ही बंदों से बात कर रहे होते तो उसको इंटरनल कम्युनिकेशन बोलते हैं, और जब आप अपने ऑर्गेनाइजेशन के आउटर बंदों से भी बात करते हो तो उसको क्या एक्सटर्नल कम्युनिकेशन बोलते हैं। As simple as that, as simple as that. आज की डेट में हम लोग जो भी पढ़ने के लिए बैठे हैं ना, तो वो एकदम माइंड में एकदम बैठालने के लिए बैठे हैं, तो प्लीज डिस्ट्रैक्शन दूर रखना, अपनी तरफ से डिस्ट्रैक्शन दूर रखना, बिकॉज अगर आपने डिस्ट्रैक्ट करा अपने आप को तो कहीं ना कहीं फाइव मिनट्स के लिए आप रील स्क्रॉल करोगे और कुछ नहीं होगा। Simply ability to work well in teams, manage your subordinate and your relationship with scenario, customer and colleagues depends on the your communication skill. आपके अंदर एबिलिटी होनी चाहिए। कैसे? आपकी जो सबॉर्डिनेट्स हैं प्लीज उनसे ना हम्बल नेचर में बात करो, ताकि वो भी आपसे हम्बल नेचर में बात करें। बिकॉज ना अगर आप किसी से रूडली बात करोगे तो वो भी आपसे रूडली बात करेगा। तो ये सारी चीजें आपको माइंड में रखनी है। देन डेफिनेशन, डेफिनेशन आपको डेफिनेशन के लिए मैं बता दूं, जब भी पेपर होगा आपको मैं बताऊं कि जितनी भी डेफिनेशन है, जो ऑथर की डेफिनेशन है वो वर्ड टू वर्ड लिख के आना। अगर आपको ऑथर की डेफिनेशन वर्ड टू वर्ड नहीं मालूम है तो प्लीज आ, किसी भी ऑथर का नाम नहीं लिखना, आप ऐसे लिख सकते हो ideal definition according according to ideal definition, इस तरीके से भी लिख सकते हो। या फिर अगर हिंदी वाले लिख रहे हैं तो समस्त जो भी लेखक के अनुसार है वो सारी डेफिनेशन आप लिख सकते हो। ठीक है, बिल्कुल ऐसा सोचने का ट्राई नहीं करना कि आपको जो है वर्ड टू वर्ड याद नहीं है और आप नाम लिख दोगे और आपको नंबर मिल जाएंगे, क्योंकि जितने भी एग्जामिनर होते हैं वो सब लोग आपकी कॉपी जो चेक करता है कि एक्सपीरियंस बंदा चेक करता है तो उसको ऑटोमेटिकली पता होता है कि ये वर्ड किस वाली डेफिनेशन में यूज करा गया, वो आपसे ज्यादा जो है जानकार है, तो उसको आप लोग अपने से कम मत आंकना, ठीक है, अपने से कम मत आंकना, ठीक है। तो अमेरिकन मैनेजमेंट एसोसिएशन AMA, इसको कैसे याद रख सकते हैं? AMA, अमेरिकन मैनेजमेंट एसोसिएशन क्या कह रहे हैं? कह रहे हैं communication is the behaviour that result in exchange of exchange of meaning. ये अब ये डेफिनेशन आपको एक दो बार पढ़ोगे याद हो जाएगी, ठीक है। सिंपली फिर इसी तरीके से पीटर लिटिल ने क्या बोला है, communication is the process by which information transfer between individual organisation That and understanding response result. इन्होंने क्या बोला, इन्होंने कहा है कि आप ट्रांसमिट तो करते हो ऑर्गेनाइजेशन में इंडिविजुअल के बीच में, लेकिन आपको क्या ये चीजें डेसिफर, डेसिफर, अब मुझे कमेंट सेक्शन में बताओगे डेसिफर का मीनिंग क्या है, जाओ जाकर के स्क्रॉल डाउन करो फिर पता करो डेसिफर का क्या मीनिंग है, ठीक है। डेसिफर तो आपको समझ में आने के लिए आपको किस लिए, क्योंकि आपको रिस्पॉन्स करना है, तो इनकी डेफिनेशन एक थोड़ी सी अधूरी लगती है, बिकॉज हमें हर एक चीज रिस्पॉन्स करने के लिए नहीं सुननी होती, कुछ चीजें समझने के लिए भी सुननी होती है, ठीक है। Newman and Summer J R के अनुसार communication is exchange fact, idea, opinion, emotion to और मोर पर्सन। ये वाली डेफिनेशन अच्छी है, ये आप लिख करके आ सकते हो, ठीक है। अकॉर्डिंग टू के डिवाइस के अनुसार the process of passing the information and understanding one of the person to another essentially, essentially a bridge um, meaning between the people. By using a bridge a person can safely across river of misunderstanding. अगर आप ढंग से जो है कम्युनिकेशन की जो है एक नदी को पार करना चाहते हो तो क्या जरूरी है, एक ब्रिज जरूरी है, ठीक है। तो एक ब्रिज का काम कर रहा है कम्युनिकेशन। ओके ओके, तीन से चार definition is more than enough. आप लोग दो एग्जाम में लिख के आओगे, आपको अच्छे मार्क्स मिलेंगे। पर्पस ऑफ कम्युनिकेशन क्या होता है, आपको इंस्ट्रक्शन देना होता है, ठीक है। मान लो जैसे कि uh, मेरा कोई सबॉर्डिनेट है, मुझे उससे इंस्ट्रक्शन देना है, सुनो प्लीज मुझे पर्टिकुलर फाइल ला करके दो, मैंने उसको इंस्ट्रक्शन दिया, कैसे दिया, कम्युनिकेशन के वे में दिया। फॉर इंटीग्रेशन, अभी इंटीग्रेशन का क्या मीनिंग है, सिंपली इंटीग्रेशन का मीनिंग ये होता है कि like जैसे कि अगर मैंने बोला कि uh, कुछ एक चीजें हैं, एक्टिविटीज हैं, कम्युनिकेशन के उससे होंगी नहीं, इंटर रिलेशनशिप है, तो आपको कम्युनिकेशन करनी पड़ेगी। एंड देन फॉर इन्फॉर्म करने के लिए अगर आपको कोई भी इंफॉर्मेशन है तो वो विदाउट एनी कोई भी कम्युनिकेशन वो डन नहीं हो पाएगी, तो आपको यहाँ पे इंफॉर्मेशन के लिए भी कम्युनिकेशन करना पड़ता है। फॉर इवैल्यूएशन, ठीक है, इवैल्यूएशन करने के लिए आपको कोई भी कम्युनिकेशन करनी है, इवैल्यूएशन करने के लिए। फॉर डायरेक्शन, आपको डायरेक्शन देना है, आपको लीडरशिप करनी है, कम्युनिकेशन जरूरी होगी। For teaching, for influencing and image building. Now एक साथ ही पढ़ेंगे। टीचिंग कैसे, मुझे अगर आपको पढ़ाना है, बोलना पड़ रहा है ना, तो वो चीज है टीचिंग। इन्फ्लुएंसिंग कैसे, जैसे कि आपने बहुत जगह देखा होगा कि आ, कुछ एक जगह इन्फ्लुएंस करने के लिए, या फिर मैं मुझे आपको कुछ समझाना है या मुझे आपको कुछ चीज बेचनी है, तो इन्फ्लुएंस करने के लिए। फॉर इमेज बिल्डिंग, अगर मुझे मतलब जैसे नेता लोग बोलते हैं, किस लिए बोलते हैं, इमेज बिल्डिंग के लिए बोलते हैं, राइट। तो ये सारी चीजों के लिए आपको क्या है, कम्युनिकेशन जरूरत पड़ेगी।
हाँ, अब देखो फंक्शंस क्या है। इंस्ट्रक्टिव फंक्शन के लिए integration, informing, evaluating function, directive function and influencing image projection method and orientation function and other function. ये जितने भी हमने uh, देखा था इम्पोर्टेंस किस लिए है, ठीक है, उसी को फंक्शन बना करके इन्होंने लिख दिया है, ठीक है। उसमें यही वाला आप लोग प्रेफर करना कि ये वाला जो फंक्शन है यही डाल पाओ, ओके। तो अभी कम्युनिकेशन सिचुएशन कैसे हो सकती है, पहले तो इसको ये समझ लो, आपका एक सेंडर होता है, ठीक है, आप सेंडर को क्या है, आप सेंडर को मैसेज भेजते हो, ठीक है, आपने मैसेज भेजा, मैसेज कैसे भेजोगे आप, लाइक like जैसे व्हाट्सएप से भेजा या आपने कोई मीडियम यूज करा, ठीक है, व्हाट्सएप से भेजा या कोई मीडियम यूज करा, फिर उसके बाद में उस पर्सन ने क्या वो पे, आ, खोला होगा, ठीक है, मैसेज खोला होगा, तो उसने क्या करा, उस वो इनकोडिंग, ठीक। अब यहाँ पे क्या है, जो फीडबैक जिसको देना है पर्सन को, वो क्या हो जाएगा, रिसीवर हो जाएगा, वो क्या करेगा, डिकोड करेगा, फिर क्या होगा, फीडबैक मिलेगा, ठीक है। ये याद रखना, यही एग्जाम में बना के आना। कम्युनिकेशन प्रोसेस कैसा होता है, यही कम्युनिकेशन एक प्रोसेस है, ठीक है। एलिमेंट्स क्या होते हैं कम्युनिकेशन के, पहला तो सेंडर और ट्रांसमीटर, ठीक है, sender and transmitter, then message encoding करा जाएगा, कम्युनिकेशन चैनल होता है by the way of email, WhatsApp, whatever things are there, तो उसमें वहां पे जाकर के आपको चैनल यूज करना होता है एंड रिसीवर, ठीक है। ये वाला प्रोसेस जो मैं अभी बता रही थी, इसमें आपका क्या पूछ सकता है, मीनिंग, नेचर और कम्युनिकेशन का प्रोसेस बताइए। देन हम आते हैं कम्युनिकेशन एंड ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर, ठीक है। यहाँ पे क्या हम बैरियर्स ऑफ कम्युनिकेशन एग्जाम में क्वेश्चन देख सकते हैं, ओके। तो हमारे कम्युनिकेशन के कितने फॉर्म्स हो गए, मतलब कितने तरीके का कम्युनिकेशन होता है, एक तो फॉर्मल कम्युनिकेशन और इनफॉर्मल कम्युनिकेशन। फॉर्मल कम्युनिकेशन वो कम्युनिकेशन है जो कि विद इन ऑर्गेनाइजेशन हम लोग फॉर्मल कम्युनिकेशन करते हैं। यहाँ पे हम बहुत ज्यादातर रिटर्न रिटर्न कम्युनिकेट करते हैं। इनफॉर्मल कम्युनिकेशन कैसा होता है कि आप आ, ये बहुत ज्यादा अनस्ट्रक्चर्ड वे में होता है, आप चाहे जाओ ups and down, right to left, किसी भी तरफ भी बातचीत कर सकते हो, ठीक है। फॉर्मल कम्युनिकेशन के कुछ एडवांटेज ये होते हैं कि यहाँ पे इसका अथॉरिटी के बेसिस पे यहाँ पे और अकाउंटेबिलिटी के बेसिस पे यहाँ पे बातचीत होती है। Develop the relation between immediate boss and its his subordinate, यहाँ पे एक जो रिश्ता है वो आपका इमीडिएट स्थापित हो जाता है। एंड जो यहाँ पे uninformity and dimension of the information होता है, ये एक चीज मेंटेन करके यहाँ पे ये लोग रखते हैं, ठीक है। सिस्टमैटिक वे में होता है। अब जैसे कि communication on the basis of regulation पे अलग है और on the basis of expression पे अलग है। बहुत सारी वीडियोस आप देखोगे तो आप लोगों को अलग-अलग तरीके से और भी फॉर्म्स मिल सकते हैं, बट स्टिल मैंने थोड़ा यूनिक निकाला है आप लोगों के लिए, ताकि आप जब एग्जाम लिख करके आओ एग्जामिनर को ऐसा नहीं लगे कि बार बार जो वो बुक में लिखा रहता है ये पर्सन वही लिख करके चला आता है, ठीक है। थोड़ा सा यूनिक चलेंगे। फॉर्मल वे, अगर रेगुलेशन के हिसाब से बता रहे हैं तो formal way and informal way communication का, लेकिन अगर एक्सप्रेशन है तो वर्बल एंड नॉन वर्बल, ये चीजें आपको कभी नहीं भूलनी है जब भी आप लोगों को चार्ट बनाना है। बहुत लोग क्या गड़बड़ी करते हो चार्ट बनाने में, कम्युनिकेशन के फॉर्म्स पूछे फॉर्मल इनफॉर्मल डाल देते हो। डोंट डू दिस, बिकॉज अगर आप सिर्फ इतना ही करोगे तो on the basis of regulation and expression कौन लिखेगा और नंबर कैसे मिलेंगे आपको, ठीक है। फॉर्मल में क्या हो सकता है आपका, फॉर्मल में हो सकता है वर्टिकल। जब आप वर्टिकल करते हो तो आपका डाउनवर्ड एंड अपवर्ड ये दो फैक्टर्स आते हैं, एंड फिर उसके बाद में आपका क्या हो सकता है हॉरिजॉन्टल एंड कॉन्सेशंस, ठीक है। इनफॉर्मल में क्या होता है आपका single chain method, star chain, cluster method and probability method, right. Verbal में oral and written both, but non verbal में body language, para language and sign and symbols. अब साइन एंड सिंबल्स और पैरा लैंग्वेज, अब इसमें क्या जेस्चर, टोन, स्पीच का जो भी फ्लुएंसी है, ये सारी चीजें आती हैं, ओके। डिसएडवांटेज क्या हो सकते हैं फॉर्मल कम्युनिकेशन के, तो क्या है यहाँ पे आप अपनी बात को ज्यादा खुल के नहीं बोल सकते, बहुत ज्यादा समराइज वे में और स्ट्रक्चर्ड वे में आपको ये बातें बोलनी पड़ती हैं। Then widen the communication gap between executive and employee lower level, ठीक है। कम्युनी कंज्यूमिंग बिकॉज टाइम कंज्यूमिंग है, because the scalar chain authority the communication flow one authority level another, it takes too much time, ठीक है, ये सारी चीजें। अब डाउनवर्ड कम्युनिकेशन क्या है, जब मान लो जैसे हायर अथॉरिटी क्या है लोअर अथॉरिटी से बात कर रही है, ठीक है, तो ये हो गई, इसके बेनिफिट आप लोग खुद पढ़ेंगे, ओके। और दूसरी चीज है अपवर्ड, अपवर्ड में क्या है, आ, यहाँ पे लोअर अथॉरिटी हायर अथॉरिटी से बात कर रही है, ठीक है, इसके बेनिफिट्स आप खुद पढ़ेंगे। हॉरिजॉन्टल कम्युनिकेशन कैसे हो गई, मान लो जैसे कि यहाँ पे क्या है कि लेवल आपका सेम है और आप यहाँ पे बातचीत कर रहे हो, ठीक है। This communication flow between person at a same hierarchy level, इधर द सेम और अदर डिपार्टमेंट। अब मान लो जैसे अकाउंटिंग का बंदा बात कर रहा है फाइनेंस में, और फाइनेंस का बंदा बात कर रहा है मार्केटिंग से, और मार्केटिंग का बंदा बात कर रहा है एचआर से, ठीक है, तो ये कुछ इस तरीके से यहाँ पे आपको हॉरिजॉन्टल वे में मिलेगा, ठीक है।
हॉरिजॉन्टल के क्या क्या मेथड्स हैं? आप फेस टू फेस टॉकिंग कर सकते हो, आप टेलीफोनिक कन्वर्सेशन भी कर सकते हो, पीरियोडिकल मीटिंग कर सकते हो, मेमोरेंडम कर सकते हो, ठीक है। ओके, नीचे वाला बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है तो इसको मैं स्किप कर रही हूँ। ग्रेप वाइन कम्युनिकेशन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। क्या होता है ग्रेप वाइन का मतलब? अब ग्रेप वाइन अगर लिखा हुआ है तो आप लोगों को समझ में आ रहा है, मैं इसको एक एग्जांपल के साथ में समझाना चाहूंगी। ग्रेप वाइन कम्युनिकेशन एक ऐसा कम्युनिकेशन मीडियम है जिसके थ्रू आप कभी भी फॉर्मल टॉकिंग तो नहीं करते हो, फिर भी आपकी बातें जो है वहां तक पहुंच जाती है। like जैसे कि आ, मैं एग्जांपल दूंगी, मान लो मैंने बोला कि कल मैं कोई क्लास नहीं लूंगी, लेकिन ये बात मैंने अपनी दोस्त से कही थी और ये बात किसी को नहीं पता है, मैंने ऑफिशियली तो कुछ भी नहीं बोला। अब मेरी दोस्त ने क्या करा, उसकी दोस्त को बता दिया, उसकी दोस्त ने क्या करा, वो आपकी दोस्त निकली और उसने आपको बता दिया। अब आपने क्या करा, अपनी दोस्त को बता दिया, और फिर ऐसे ऐसे करते करते ना ये सारी बातें कहाँ चली गई, ये सारी बातें चली गई जो भी अथॉरिटी है मेरी, जिस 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 चैनल से मैं क्लासेस अपनी डिलीवर कर रही हूँ, उन्होंने मुझे कहा कि मैम आपने मना करा है क्लास लेने से आज, तो मैं बोलूंगी कि नहीं मैं तो सोच रही थी, मैंने तो उससे कहा था, वहां से बात कैसे चली गई। तो एक इस तरीके से चेन बनती चली गई और मेरी बात वहां तक पहुंच गई, ठीक है। तो यहाँ पे वही सारी चीजें हैं कि ग्रेप वाइन कम्युनिकेशन कभी कभी हैपन हो जाता है, राइट। तो आ, उतने टाइम में आ, ये भी एक मीडियम है और एक बहुत अच्छा मीडियम है, ठीक है। इसमें भी कुछ एक तरीके से सिंगल चेन मेथड भी यूज कर सकते हैं, like जैसे ए ने बी को बताया, बी ने सी को बताया और सी ने डी को बता दिया, ये सिंगल चेन हो गया। अब ये सिंगल चेन हो गया, स्टार चेन भी हो सकता है, एक ही पर्सन ने पांच छह लोगों को बता दिया, ठीक है, तो ये क्या हो गया, स्टार चेन हो गया। क्लस्टर कैसे हो सकता है कि मैंने ए डी को बताया था लेकिन डी ने एफ को बता दिया और ए ने सी को बताया था, अब उसने उसके ग्रुप में जाके बोल दिया, और बी को मैंने बताया था और बी ने ई को जाकर के बता दिया, कितना कुछ कह दिया किसने, ठीक है। तो क्लस्टर मेथड भी होता है, ठीक है। प्रोबेबिलिटी क्या हो सकती है, मे बी ये बहुत ज्यादा रैंडम प्रोसेस है, like जैसे प्रोबेबिलिटी बोली ना मैंने, तो जैसे मैंने बोला कि मे बी हो सकता है मुस्कान जो क्लास नहीं लेने वाली है उसकी जानकारी उसकी दोस्त ने बताई हो, क्योंकि वो उसी से बात करती थी। तो अभी प्रोबेबिलिटी चल रही है, रियलिटी नहीं है ये सारी चीजें। रियलिटी तो एक ही इंसान को पता होगी जिस बंदे ने ये सारी बातें अफवाहें फैलाई है। अगर मैं इसका सही वर्ड यूज करूं तो अफवाहें फैला दी जाती है, यहाँ पे कुछ भी सच्चाई नहीं होती।
कभी कभी कुछ बातें सच्ची होती हैं, लेकिन कभी कभी कोई बातें सच्ची नहीं होती है। वर्बल कम्युनिकेशन में क्या, ओरल कम्युनिकेशन जब भी आप बातचीत बोल बोल करके करते हो, आप रिटर्न फॉर्म में नहीं करते हो, तो by using spoken by word. Written communication कैसी होती है, जब भी आप पूरा फॉर्मल वे में लिखते हो, राइट करते हो, जैसे हम लोग करते हैं ना, ईमेल लिखते हैं, वो चीज रिटर्न होती है। नॉन वर्बल कम्युनिकेशन किस तरीके की हो सकती है, आपका टोन, जेस्चर, ठीक है। बैरियर्स क्या हो सकते हैं, सबसे पहली चीज है मीडियम आपने गलत चूज करा है। अब मान लो आ, आज की डेट में कोई भी आउटलुक नहीं चलाता, ठीक है, तो अगर आपने किसी का आउटलुक आईडी देख करके वहां पे ईमेल करा है तो क्या वो पढ़ेगा? नहीं पढ़ेगा, ठीक है। तो इस तरीके से हो गया। फिर उसके बाद में फिजिकल बैरियर, अब ये क्या हो सकता है, मे भी हो सकता है शोर हो रहा हो, मे भी हो सकता है लाइट चली जाए, मे भी हो सकता है टाइम एंड डिस्टेंस का कोई प्रॉब्लम हो जाए, तो यहाँ पे ये सारी चीजें देखने को मिल सकती हैं। तो फिजिकल बैरियर बहुत ज्यादा देखा जाता है किसी भी कम्युनिकेशन में। और अगर आप देखें तो जो आपकी पैरा लैंग्वेज है वो 37% इफेक्टिव होती है जब भी आप कम्युनिकेशन की बात करते हो। ओके, how was the जोश, 25 मिनट्स डन हो गए और हम लोग ने यूनिट वन का चैप्टर वन कंप्लीट कर लिया है, ठीक है। अच्छा लग रहा है, क्लैप आप लोग अपने लिए कर सकते हो कि आप लोग ने डन कर लिया, रिवीजन डन कर लिया। साइकोलॉजिकल फैक्टर्स क्या हो सकते हैं, मे भी हो सकता है कि और वो मैं जो चीजें बताना चाह रही हूँ उसको वो एग्जैक्ट वो चीजें समझ ना पाए, ठीक है, या फिर वो बहुत ज्यादा खुश है, मैं उसको साइड बता रही हूँ अपनी बातें, तो वो इतनी ज्यादा खुश है कि वो मेरी बात समझ ही नहीं पा रही है। तो एक साइकोलॉजिकल फैक्टर ये हो जाता है जब भी आप कम्युनिकेशन करते हो। आपको क्या है, टोन को मैच करना पड़ेगा, ठीक है। अब मान लो जैसे कि अगर आ, कोई मुझे अपनी सैड स्टोरी समझा रहा है, मुझे हंसी आ जाए उसके बीच में, तो क्या मेरा कम्युनिकेशन डन हो पाया? नहीं, नहीं डन हो पाया, मैंने उसको चीजों को समझा नहीं, ठीक। बैरियर्स क्या हो सकते हैं, wrong wrong choice of medium, ठीक है, physical, noise, time distance, semantic interpretation, bypassing और डोटेशंस और कोनोटेशंस। साइकोलॉजिकल फैक्टर्स में क्या, attitude, opinion, emotion, close minded, ठीक है, status consciousness and source of information, ठीक है, ट्रांसमिशन एंड पुअर रिटेंशन, ठीक है। मेरी अगर पावर ही नहीं उतनी रिटेन करने की तो मैं कैसे समझ पाऊंगी, तो एक ये भी बैरियर हमें देखने को मिलता है। इसी के साथ मैं आपको बता दूं हमारी क्लासेस ऑन गोइंग है, ठीक है।
तो जिसमें कि सारथी बैच हमारा ऑनगोइंग था, जिसमें सेमेस्टर वन एंड थर्ड की जो है क्लासेस चली थी और वंडरफुली चली थी, वो सारी चीज़ें बहुत अच्छे से डन हुई हैं। तो अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो इस एप्लीकेशन को आप लोग Target Gurukul के एप्लीकेशन को ज्वाइन कर लीजिएगा। और आप लोगों के लिए गुड न्यूज़ ये है कि हमारा Target Gurukul का एक न्यू चैनल स्टार्ट किया गया है, जो कि Lucknow Gurukul के नाम से है। आप लोगों को लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से आप लोग लखनऊ यूनिवर्सिटी की सारी अपडेट प्लस रिकॉर्डेड सेशन को ले सकते हैं और एप्लीकेशन से जुड़ करके हमारा रिटर्न कंटेंट आपको मिल सकता है। तो अभी भी कोई भी देर नहीं हुई है और हम लोग आपको पूरा आ, सारी चीज़ें डन करने का ट्राई कर रहे हैं, तो आप लोग वहां से भी हमें ज्वाइन कर सकते हो और इसी के साथ साथ आप हमारे रिवीजन सेशंस को भी ज्वाइन कर सकते हो। ठीक है, okay. Now coming on topic, principle of effective communication. अब यहाँ पे ना हम लोग आज बैठे हैं पूरा रिवीजन कंप्लीट करने के लिए, तो हम लोग पूरा ट्राई करेंगे कि हमारा रिवीजन एटलीस्ट वन यूनिट का तो कंप्लीट हो जाए। Clarity of message, speed, two way process, reliability, ठीक है, बहुत जल्दी जल्दी पढ़ेंगे ताकि हमारा कोर्स कंप्लीट हो पाए। कंप्लीटनेस, ठीक है, कंटेंट और एक्यूरेसी, कैपेबिलिटी, इकोनॉमी, स्केर्सी, ठीक है, सीक्रेसी, ये सारी चीजें आपकी इफेक्टिव कम्युनिकेशन की जरूरत है। गेटवेज टू इफेक्टिव कम्युनिकेशन, पहली चीज है टू वे चैनल होना चाहिए। अगर आप कम्युनिकेशन कर रहे हो तो क्लियरली मैसेज आपको डिफाइन होना चाहिए, कुछ भी आ, बहुत ज्यादा अनरियलिस्टिक नहीं होना चाहिए, क्लियर मैसेज होना चाहिए, ठीक है। म्यूचुअल ट्रस्ट होना चाहिए, मुझे आप पे भरोसा होना चाहिए, आपको मेरे ऊपर भरोसा होना चाहिए। टाइमली मैसेज किया जाना चाहिए, विद इन टाइम लिमिट अगर आप काम नहीं करोगे तो क्या टाइम लैप्स हो जाएगा। कंसिस्टेंसी होनी चाहिए मैसेज की, अगर मान लो कोई चीज मैंने बोली है कि शाम को छह बजे आएगी तो वो शाम को छह बजे आनी चाहिए रादर देन सात बजे, ठीक। गुड रिलेशनशिप होना चाहिए, फीडबैक एंड फ्लेक्सिबिलिटी तो होनी ही चाहिए। सेवन सीज ऑफ कम्युनिकेशन क्या है, one of the most important topic और एग्जामिनर का इंपॉर्टेंट टॉपिक। पहला सी क्लियरिटी होनी चाहिए एंड अनदर is completeness होनी चाहिए। कंप्लीटनेस का मतलब क्या है, who, what, when, come, where और वाई, इन सारे वर्ड्स को जो है डब्ल्यू को जो है इन्हें डिफाइन करना चाहिए। कंसाइज होना चाहिए, कैसे, सारे रिलेवेंट फैक्टर्स होने चाहिए। अवॉइड रिपीटेशन, अगर मैं आपको पढ़ाती रहूँ और बार बार एक ही वर्ड रिपीट करूँ आपको अच्छा लगेगा क्या? नहीं, बोर हो जाओगे, ठीक है। Organise your message well. Consideration, consideration कैसा होना चाहिए आपका, कंसिडरेशन कैसा होना चाहिए आपका, होना चाहिए पहले तो Attitude and your attitude मतलब देखो, मान लो जैसे कि दो तरीके के एटीट्यूड होते हैं। अभी मैं अगर बोलूं मैंने ये सारा काम करा तो मैंने क्या अपना अहम दिखाया, लेकिन हमने मिल करके ये सारा काम करा तो क्या यहाँ पे क्या वी एटीट्यूड होना चाहिए हमारा। कैसे? I want to express my sincere thanks for the good word, इस तरीके से, ठीक है। यू एटीट्यूड कैसे होता है? Thank you for your kind word. थोड़ा सा देखने में कि कब आपको you adopt करना है, कब आपको we adopt करना है, इस तरीके से। फिर अवॉइड जेंडर बायस। अगर मान लो आप जो है चीजों को देख रहे हो तो अगर आप जेंडर बायस हो रहे हो, जैसे कि अगर आपने कभी कभी कम्युनिकेशन करने में ये चीज बोल दी कि जो है वुमेन ज्यादा बात करती हैं और मेन कम बात करते हैं, या फिर वुमेन समझती नहीं है किसी की फीलिंग को, ये सारी चीजें बोल दी तो क्या ऑडियंस जो है वो आपकी में भी हो सकता है और जिनके बारे में आप कह रहे हो वो आपसे नाराज हो जाए, ठीक है। तो आपको ऐसे वर्ड्स यूज नहीं करने, आपकी लैंग्वेज पोलाइट होनी चाहिए, ठीक है। कर्टेसी, like कर्टेसी का क्या मतलब है? आंसर लेटर प्रॉम्प्टली और क्या ओमिट इरिटेटिंग एक्सप्रेशंस, ठीक है। अपॉलोजी अगर आप दे रहे हो, कर रहे हो, थैंक्स बोल रहे हो तो वो सारी चीजें फेवर में होनी चाहिए। करेक्टनेस क्या होनी चाहिए? आपका एक तो फैक्टर करेक्ट होना चाहिए और उस पर रिसर्च हो चुकी होनी चाहिए, मतलब आप जो चीजें बोल रहे हो वो सही है या नहीं है, ठीक है। Send your message at a correct time and correct style, ठीक। करेक्टनेस किस तरीके से हो सकता, कंसंट्रेशन कैसे हो सकता है, मान लो जैसे कि तो स्पेसिफिक फैक्ट एंड फिगर को दिखाना चाहिए, डेफिनाइट एंड इस मैसेज शुड बी डिफाइंड, ठीक है। अवॉइड एक्स एग्रेशन, ठीक है। ये यहाँ पे सेवन सीज हो गए, ये आपको बना करके आना एग्जाम में। यहाँ पे हमने चैप्टर टू भी डन कर लिया परफेक्टली, ठीक है। तो अभी के लिए हम लोग इतना ही रखते हैं। नेक्स्ट सेशन में हम लोग क्या सेवन सीज के आगे पढ़ेंगे और वो हम बेसिकली अब मैं सोच रही हूँ यूनिट फोर को स्टार्ट करूँ क्योंकि वो ज़्यादा बड़ी है, उसमें अप्रॉक्स जो लेटर और रिपोर्टिंग राइटिंग वाला जो है सिलेबस उसको कवर करने का ट्राई करूँ। चैनल पे आप नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आपको ये जो वीडियो है ये फ्रूटफुल लग रहा है तो अपने दोस्तों के साथ में शेयर कीजिए। इन केस अगर आपको लगता है कि हमें किसी और स्पेसिफिक टॉपिक पे लेक्चर लेना चाहिए तो आप स्पेसिफिक टॉपिक पे आकर के बताइए ताकि हम इमीडिएट लेक्चर ले पाए। Thank you so much.